हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों, अगर आप इग्नू जनवरी 2024 सेशन में अब तक एडमिशन नहीं ले पाए थे तो आपके लिए गुड न्यूज़ है कि अभी इसकी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। तो अगर आपने अभी तक एडमिशन नहीं ली है तो अब आपके पास और चांस है कि आप यहां पर एडमिशन ले पाएं। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको लास्ट डेट बताऊंगा अभी कि कौन सी डेट तक यहाँ पर भी इसको एक्सटेंड किया गया है। प्लस मैं आपकी और क्वेरीज का आंसर आपको दूंगा कि यहाँ पर कई लोग अभी कहते हैं कि सर हमारी एडमिशन कंफर्म नहीं हो रही है, तो कब कंफर्म होगी, एक तो आपको इसका आंसर मिलेगा। एंड सेकंड आपका देखिए स्टडी मटेरियल के रिगार्डिंग, तो कई लोग कहते हैं कि सर हमें स्टडी मटेरियल का ऑप्शन शो ही नहीं हुआ, तो क्या हमारा स्टडी मटेरियल आएगा भी या फिर नहीं आएगा और डिजिटल फॉर्म में कैसे हमें मिलेगा, वो चीज क्लियर करूंगा। एंड थर्ड नंबर पर देखिए हम बात करेंगे डॉक्यूमेंट्स के बारे में कि कई स्टूडेंट्स ऐसे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देते हैं जिसकी वजह से उनकी एडमिशन कंफर्मेशन में डिले हो जाता है या फिर वो कैंसिल हो जाती है, तो आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स ठीक तरीके से कैसे अपलोड करने हैं, तो ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको साथ में वीडियो में मिल जाएंगे। प्लस मैं आपको लास्ट डेट भी बताऊंगा जो अभी एक्सटेंड की गई है। तो चलिए अभी ज्यादा टाइम ना लेते हुए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं और वहां से जाकर इन सभी चीजों को देखते हैं डिटेल में। तो देखिए अभी हम कंप्यूटर स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं। तो यहां पर आपको सबसे पहले देखिए विजिट करना है इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि यहां पर है ignou.ac.in। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं कि अभी कौन सी डेट तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। Then मैं आपको बाकी क्वेरीज का आपका आंसर यहां पर देता हूं। तो देखिए उसे देखने के लिए आपको रजिस्टर ऑनलाइन पर चले जाना है, then हमें फ्रेश एडमिशन डिस्टेंस पर क्लिक करना है। तो यहां पर देखिए पहले लास्ट डेट शो हो रही थी थर्टी जनवरी 2024, लेकिन अभी इसे एक्सटेंड कर दिया गया है। तो इसकी लास्ट डेट क्या है सबमिशन की, फिफ्टीन फरवरी 2024 इसकी लास्ट डेट यहां पर रहने वाली है। ठीक है, तो फर्स्ट चीज आपकी क्लियर हो गई होगी कि अब तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। और अगर और एक्सटेंड होने की बात करें, देखिए इग्नू में मैंने जो खुद एक्सपीरियंस किया है, जो मैं इतने टाइम से वीडियोस बना रहा हूं, तो चार पांच बार तो इग्नू एक्सटेंड करता ही है एडमिशंस को। तो आपको कोई जल्दी नहीं करनी है। अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो आपको ऐसा नहीं करना है कि वैसे ही लगा दो और फिर वेट करते रहो और बाद में कैंसिलेशन हो जाए। अब ये डेट्स एक्सटेंड होती रहेंगी, चैनल के साथ जुड़े रहिए, आपको मैं चीजें बता दूंगा। एंड लास्ट में भी बता दूंगा वीडियो की कि जब मुझे पता चल जाएगा ऐसा प्रोडिक्ट होगा कि अभी डेट एक्सटेंड नहीं होगी, वो भी आपको बता दूंगा। अगर फिर भी आपका डॉक्यूमेंट ना हुआ हुआ तो तब आप चांस ले सकते हैं, लेकिन अभी अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो आपको चांस नहीं लेना है, वेट करनी है। ठीक है, तो यहां पर अभी के लिए लास्ट डेट है फिफ्टीन फरवरी 2024। तो सबसे पहले चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि डॉक्यूमेंट्स कौन से चाहिए होते हैं और कौन से स्टूडेंट्स गलती करते हैं। ठीक है, तो यहां पर देखिए अगर डॉक्यूमेंट्स की हम बात करें तो यहां पर हमें डॉक्यूमेंट्स मेंशन किए गए हैं कि आपके पास कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। देखिए एक सबसे पहले आपकी स्कैन फोटोग्राफ आपके पास होनी चाहिए, जिस जो कि लेस देन हंड्रेड के भी होनी चाहिए, एंड स्कैंड आपके सिग्नेचर की व्हाइट पेपर पर साइन हो, उनको स्कैन किया हो। ठीक है, then उसके बाद रिलेवेंट एजुकेशन क्वालिफिकेशन, मतलब कि अगर आप ग्रेजुएशन में एडमिशन ले रहे हैं तो उससे पहले वाले ट्वेल्थ एंड टेंथ का होना चाहिए। अगर आप मास्टर्स में ले रहे हैं तो ग्रेजुएशन का, ट्वेल्थ का एंड टेंथ का होना चाहिए। ठीक है, ये सारे आपके एजुकेशन सर्टिफिकेट। Then अगर आप कहीं पर जॉब कर रहे हैं और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगाना चाहते हैं तो वो आपका होना चाहिए, ये मैंडेटरी नहीं है। Then उसके बाद अगर आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट, अगर आप यहाँ पर स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो अब देखिए ये तो मेंशनड ही है, लेकिन क्या चीज आपको देखनी है यहाँ पर जिसका ध्यान रखना है। स्टूडेंट सबसे पहले तो ये गलती करते हैं, वो अपने मोबाइल फोन से ही सभी डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके उसे अपलोड करने की कोशिश करते हैं, वो कर भी देते हैं। देखिए कंप्रेस करते रहते हैं उसकी इमेज को ऑनलाइन जाकर, जिससे उसकी क्वालिटी बहुत डाउन हो जाती है। Then जब इग्नू आपकी उस इमेज को चेक करता है, उसको जूम करने पर भी उसका आपका रोल नंबर अच्छे से दिखाई नहीं देता। कई चीजें अगर वो प्रिंट आउट करके भी देखते हैं वहां पर टीम, तो उनको वो भी दिखाई नहीं देती, जिसकी वजह से हो सकता है आपकी जो एप्लीकेशन है वो स्किप कर दें और नेक्स्ट एप्लीकेशन की ओर चले जाएं, जिससे कि आपकी एप्लीकेशन का कंफर्म होने में टाइम लग जाए आपकी एडमिशन को, ठीक है। लेकिन आपको अगर ये आप अपलोड कर रहे हैं, आपको क्या करना है, किसी कैफे से जाकर, कंप्यूटर कैफे से जाकर, वहां से अगर आपके पास प्रिंटर नहीं है वहां से स्कैन करवा लीजिए। तो वहां से जब आप स्कैन करवाएंगे तो उसकी क्वालिटी भी डाउन नहीं होगी और आपका डॉक्यूमेंट अच्छे तरीके से वहां पर विजिबल होगा, ठीक है। एक गलती ये करते हैं। सेकंड चीज ये है कि कई लोगों को देखिए वो कहते हैं सर हमारे ना अभी पहले कोई हमारी कंपार्टमेंट है कहीं पर, या फिर हमारा कोई बैकलॉग है, ठीक है, तो हम क्या अभी एडमिशन ले लें, मतलब कि हमारी लास्ट सेमेस्टर में, फिफ्थ सेमेस्टर में हमारी कोई सप्ली आई हुई थी, तो क्या अब हम एमए में एडमिशन ले लें? तो यहां पर देखिए अगर आपकी आप मास्टर्स में एडमिशन ले रहे हैं तो ग्रेजुएशन क्लियर होनी चाहिए, अगर आप ग्रेजुएशन में ले रहे हैं तो ट्वेल्थ क्लियर होनी चाहिए, ठीक है, पास होने के बाद ही आप ले पाएंगे। Then अब अगर मान लीजिए आपने एमए में लेनी है, आपकी डिग्री नहीं है ये, तो ये बहुत क्वेश्चन आता है, कमेंट आता है। तो देखिए अगर डिग्री नहीं आई है तो आपको कॉलेज से आपका प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको अपना वो लगाना है, कॉलेज से ले लीजिए। अगर आपकी मार्कशीट आ गई है, आपकी पूरी मार्कशीट आ गई, आप पास हो चुके हैं, तो कॉलेज के पास जाइए, मुझे एडमिशन लेनी है, मुझे एक प्रोविजनल सर्टिफिकेट प्रोवाइड करो, तो कॉलेज आपको प्रोवाइड करेगा, वो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, उसका आपको ऑप्शन भी मिलता है, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट्स में ये गलती आपको नहीं करनी है, इसकी वजह से भी एडमिशन डिले होता है और एडमिशन कंफर्म भी नहीं होती है तो कैंसिल हो जाती है, ठीक है। तो ये चीज का आपको ध्यान रखना है ताकि आपका टाइम ज्यादा खराब ना हो। तो देखिए ये क्वेरी भी हमारी सॉल्व होगी। अब हम बात करते हैं देखिए स्टडी मटेरियल के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर देखिए स्टडी मटेरियल, अब कई कहते हैं कि सर हमें ऑप्शन ही नहीं आया, हमने किसी प्रोग्राम में एडमिशन ली, वहां पर हमें जहां पर प्रिंटेड दिखना चाहिए था, डिजिटली दिखना चाहिए था, वो ऑप्शन ही नहीं आया, तो क्या हमें मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा? तो देखिए इसका आंसर ये है, अगर आपको ऑप्शन नहीं आता है उसका मतलब यही है कि आपके लिए वो डिजिटल फॉर्म में अवेलेबल नहीं है, प्रिंटेड ही आपके घर पर वो मटेरियल आएगा, ठीक है। डिजिटल का ऑप्शन उनको दिखाया जाता है जिन प्रोग्राम्स के लिए डिजिटली हो, अगर डिजिटली नहीं है तो ऑटोमेटिकली आपको प्रिंटेड स्टडी मटेरियल वो आपको मिलेगा ही मिलेगा। अब बात ही आती है कि कई स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर हमें स्टडी मटेरियल कब मिलेगा, तो देखिए कई स्टूडेंट्स के ऐसे भी कमेंट्स आए हैं कि स्टडी मटेरियल बहुत लेट लेट भी मिला है, आपके एरिया पर डिपेंड करता है। बाकी इग्नू पर कुछ ये जो ड्रॉबैक्स कुछ ऐसे हैं जो कि क्या करते हैं कि इनके स्टडी मटेरियल कई बार तो एग्जाम्स के करीब जाकर ही आते हैं, कई बार इनकी डिग्रीज भी लेट हो जाती हैं, एडमिशन कंफर्मेशन भी बहुत लेट जाकर होती है, आपका कोई सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है, आपका कोई कॉल नहीं पिक करता, ईमेल का रिप्लाई नहीं करता। जो आपके पास सोर्स है वो सिर्फ यूट्यूब है, जो मेरे जैसे वीडियोस बना रहे हैं, आपकी हेल्प कर रहे हैं, आप उनकी वीडियोस को ही देखते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको देखिए एक और प्लेटफॉर्म बताना चाहता हूं जो मैंने आपके लिए डिस्कवर किया है, तो आप वहां से एक बार चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एडमिशन लेने वाले हैं इग्नू से तो आप क्यों लेने वाले हैं, ताकि आप जॉब करते हुए साथ में स्टडी कर सकें। तो अगर आपको देखिए ऐसा प्लेटफॉर्म मिल जाए जहां से आपकी कॉल्स भी पिक की जाए, आपको काउंसलर पूरी चीजों में गाइड करे, आपको एडमिशन भी करवा के दे और उसके बाद आपको प्लेसमेंट तक की सपोर्ट भी दे, तो आप क्यों ना वहां से एडमिशन लेना पसंद करेंगे। तो देखिए इन सभी चीजों के लिए आपको विजिट करना है CollegeVidya dot com पर। जैसे आप यहां पर विजिट करेंगे तो आप जिस भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करना है, कुछ बेसिक डिटेल को फिल करके बेसिक एट क्वेश्चंस आएंगे, इनके आंसर्स देने हैं, इनके बेसिस पर आपको यूनिवर्सिटीज दिखाई जाएंगी।
देन अगर आप देखिए यूनिवर्सिटी के एक्सपर्ट से बात करना चाहते हैं डायरेक्टली उससे कर सकते हैं। एंड अगर आप देखिए CollegeVidya के काउंसलर के साथ ऑडियो वीडियो काउंसलिंग लेना चाहते हैं तो उनसे बात आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इंडिया में 75 प्लस अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी है जो कि UGC and DEB approved universities हैं। तो आपको उनके बारे में पता ही नहीं है, इसलिए अगर आप सोचते हैं कि हमें अगर ऑनलाइन स्टडी करनी है तो हमारे पास शायद इग्नू एंड डीईबी ही मौजूद है, ऐसा नहीं है। प्राइवेट यूनिवर्सिटी यहाँ पर जितनी भी आपको इस पर दिखाई देंगी वेबसाइट पर, सारी की सारी यूजीसी अप्रूव्ड होने वाली हैं। तो देखिए, और आप साथ में यहाँ पर यूनिवर्सिटीज में कंपेयर भी कर सकते हैं। एड टू कंपेयर पर आपको क्लिक करना है। देन उसके बाद देखिए थ्री यूनिवर्सिटी में कंपैरिजन कर सकते हैं आप उनके थर्टी प्लस फैक्टर के साथ। जैसे कि आप देख सकते हैं कि आपके कौन से कॉलेज में प्लेसमेंट होगी, आपकी फीस कितनी रहेगी, आपकी स्टूडेंट चॉइस क्या है, स्टूडेंट रेटिंग क्या है, एंड यहाँ पर आपको ईएमआई में फीस पे करने का ऑप्शन भी मिलता है। एंड यहाँ पर और बात की जाए, देखिए आपको प्लेसमेंट सपोर्ट सर्विसेज मिलती हैं, कैरियर बूस्टर प्रोग्राम्स मिलते हैं, जिसकी अगर कॉस्ट की बात करें वैसे यहाँ पर है वर्थ रुपीज सिक्स ट्रिपल नाइन, लेकिन अगर आप उस लिंक से एडमिशन लेते हैं जो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है तो सारी चीजें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगी। तो यहाँ पर देखिए एडमिशन अगर आप लेते हैं डायरेक्टली आपको यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर रीडायरेक्ट करता है, जैसे आप फीस पर क्लिक करते हैं, जिसकी वजह से आपके साथ फ्रॉड होने के चांसेस भी खत्म हो जाते हैं, क्योंकि आपको डायरेक्टली यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर भेज देता है। ठीक है, तो यहां पर देखिए इग्नू तो आपके पास ऑप्शन है, लेकिन मैंने आपको क्यों बताया है CollegeVidya डॉट कॉम, क्योंकि देखिए अभी प्राइवेट यूनिवर्सिटी से भी प्लेसमेंट बहुत निकल कर आती है, क्योंकि इग्नू पर आपको प्लेसमेंट की सपोर्ट नहीं मिल रहा है। स्टूडेंट के बहुत कमेंट्स आते थे, सर हमारी कोई क्वेरी नहीं ले रहा है, हमें प्लेसमेंट का सपोर्ट नहीं मिल रहा है। तो देखिए आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी को भी प्रेफर कर सकते हैं। ये सारी यूनिवर्सिटी भी डब्ल्यू ई एस अप्रूव्ड भी होती हैं, जो कि ग्लोबली वैलिड होती हैं। इनकी अप्रूवल्स आप CollegeVidya से भी चेक कर सकते हैं। तो देखिए ये आपकी रहेगी चीज अगर आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं, ऑनलाइन स्टडी ही करना चाहते हैं। अगर कोई और क्वेरी आती है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। बाकी आप CollegeVidya पर डिटेल जैसे फिल कर देंगे, वहां से आपको कॉल भी आ जाएगी, आप उनसे अपनी सारी कैरियर की काउंसलिंग भी ले सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं देखिए एडमिशन कंफर्मेशन की। तो पहले देखिए मैंने इग्नू का आपको बता दिया कि एडमिशन कंफर्म होने में डिले क्यों होता है, डॉक्यूमेंट्स के कारण। आप कई बार ऐसे सर्टिफिकेट लगा देते हैं या फिर उसको अच्छे तरीके से विजिबल नहीं हो पाता है। बाकी देखिए जब टीम के पास, अगर मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी अभी, अगर तो आप स्टार्टिंग डेज में एडमिशन के लिए अप्लाई करते हैं तो कई बच्चों की थी देखिए यहाँ पर पाँच छः दिन में दस दिन में ही एडमिशन कंफर्मेशन हो जाती है। लेकिन कई लोग जो ऐसी गलतियां करते हैं या फिर जब टीम पर ज़्यादा लोड हो जाता है उधर इग्नू की, तो तब वहां पर डिले होता रहता है। तो ये डेट तो हम कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि कब आपकी एडमिशन कंफर्म होगी, लेकिन अगर आपकी एप्लीकेशन बिल्कुल ठीक है तो आपकी यहाँ पर कंफर्म हो जाएगी। तो ये चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। बाकी देखिए डिग्री आने में और चीज़ों में भी थोड़ा ये डिले हो जाता है, क्योंकि देखिए ये यूनिवर्सिटी के पास जब ज़्यादा लोड होगा तो काम ऑटोमेटिकली उसको थोड़ा सा टाइम भी लगेगा ही। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आपकी अब तक कंफर्म नहीं हुई है, आपने एडमिशन ले ली है, तो आपको टेंशन नहीं लेनी है। जब तक डेट्स एक्सटेंड होती रहती हैं तब तक तो देखिए टीम पर काम चलता रहता है, आपकी एडमिशन कंफर्म हो जाएगी अगर आपने सब कुछ ठीक से फिल किया हुआ है तो। ठीक है, बाकी आप जब इसके फॉर्म को फिल करेंगे आपको कोई भी गलती नहीं करनी है, क्योंकि बाद में करेक्शन के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है, रीजनल सेंटर तक भी जाना पड़ता है, तो आपको ये चीजों से बचकर ही रहना है। ठीक है, तो अगर आपकी अब और भी कोई क्वेरी रहती है इग्नू के रिगार्डिंग या फिर और प्राइवेट यूनिवर्सिटी के रिगार्डिंग, कॉलेज के रिगार्डिंग, तो आप यहाँ पर नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उसका भी आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर क्वेरी को सॉल्व कर सकूं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपके लिए वैल्यूएबल रही होगी। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं सबसे पहले सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले टाइम में भी ऐसी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाए। और दोस्तों कैसी वीडियो लगती है जरूर एक बार कमेंट सेक्शन में बताइए, जिससे कि हमें भी मोटिवेशन मिलती है आपके लिए ऐसे ही और गुड कंटेंट बनाने की। तो चलिए अभी जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को अलविदा।